बाबा भक्तों के आने का टाइम हो गया गेट खोल दे बाबा खोल दे तुम गेट खोल दे तुम ना यहाँ जाडू लगी है ना यहाँ पोच्छा लगा है तुम गेट पहले खोल दे तुम सब सामान भिखरा पड़ा है कमला पसंद थुका पड़ा है लेकिन तुगेश खोल दीओ सबाजे और देख ले यहां तक कि हमारी डाणी अब तक हमायँ पास नहीं आई कहा है हमाई डाणी डाठी तो चूहे कुतर दी हिन वाह नहीं नहीं वाह हमारी दाड़ी चुहों ने कुतर दी क्या बात है अब हम यहां बिना दाड़ी के बैठेंगे तो अब किया भी क्या जा सकता है बैठना ही पड़ेगा हां क्यों नहीं किया भी क्या जा सकता है अब बाबा से बववा बनके बैठना ही पड़ेगा हमको और जब लोग पूछेंगे तो कह देना कि आज बुरा था है इसलिए दाड़ी कटवा दिया बाबा इतना परहसान का है रहते हो तुम बाद बाद पर प्रते तुरंत खोल दियुगेट हेस्क प्नत करके हम से कोई कुछ कई नहीं रहेगी कुछ चले उठाले ढू difale क्या कर ले कि तुम्हे काम करो यहां से वहां दूर्ते ना जह रहो लेकिन ख़ड़े न रहो माई सामने पता है तुने पतक दंगय हमें आई पर यह सब समान पड़ा हटाओ यह सब क्या समान पड़ा है यह तरु की बोतले नम्कीन बिसकेट यह कमला पसंद की पुदिया सब देखो तुम्हारे पास दो अप्शन है पहला कि हमाई खूपड़े रखते हो और दूसरा सरयाम बीच बजार में रखते हो जिसे सब लोग देखे कि बाबा ताओ पीते हैं कमला पसंद चाहते हैं और सब समझ जाए कि बाबा धोंगी है फिर हमाई पिताई है कि और तुम गा अधाना बाबा धोंगी है धोंगी है थीक है सर पे रखे दे रहे पास पड़ेगा अरे पागल चपे रखो जाके अब चपे ना रखवा बहुत बार बार उद्थर ना बैटना पड़ता है तुम कहीं ना उत्रो बैठो तुम यहीं ख़़े रहो हम यहां अपनी जिंदकी करें ले रहें तुम यहीं पड़ा रहें दो इसको ठीक ठीक अरे दादा उधर रखो जाकर निमास सर फट जाएगा पता दे रहा है अच्छा तो क्या कहीं रहे हो प्रभू बाबा हम यह कही रहे थे कि कितनी देर बाद गेट खुल वाओगे कहें तुमको लेटर बातरूम लगी है क्या चो खड़े आधर थोड़ी देर एक से भंक पड़े हमाया हो गया सारा काम हां तुम्हाय पास तो कोई कामी नहीं था काय भी गय नहीं तिवा रखने मेरा चेहरा देखो सब ठीक है बाबा लग रहे है कोई दिक्कत तो नहीं है नहीं नहीं कोई दिक्कत नहीं ठीक तो है ठीक है सब ठीक है सीशा लेकर आओ यार तुम लोग पर भरोसा भी करना बेकार है दो सीशा मेरे बाल कहा है बाल बाल के बाल ही गाया बोगाए मेरे साब ने खड़यों के मसूड़े ना दिखाओ जाओ अंड़ा के पाल लेके आओ बकसे के पीछे पड़े होंगे बाल कल गिर गए थे लोगों से कहिना के हम ध्यान लगाए सब लोग अपनी पोजीशन लेओ और तुम गेट खोलो गेट खोलो महराज अच्छा अच्छा गेट खोले हाँ ठीक बाबा बाबा मुंडी नीचे करके काय बैठे है बाबा ध्यान लगाए जब हम लोग अंदर आते तब ही बाबा काय ध्यान लगाते अभी तक तो चिला रहे थे खुब और बाबा की दारी कहा चली गई आज बाबा का वरत थे इसलिए बाबा नदरी कटवाई है अच्छा ए श्यादा तही की कात बगारा तुम ना करो जो दिक्कत है बोलो निकल ले यहां से बाबा हमाई आर्थिक इस्तिती बहुत कमजोर है तो हम क्या करें हमाई बड़ी बजबूत है जैसे आर्थिक इस्ति चले आए मुठा के तो आपकी भी कमजोर है क्या हम तो राजा है महलो में रहते हम सोने के कपड़े पहिंते चांदी का मुकुट लगा देखो हमाई घर में आर्थिक कहने को कोई चीज ही नहीं है एक कच्छा खरीदना चाहते हैं दो सो रुपए का आता है दस दिन से पईस तोम नहीं को चले करें है तोि पंहां दो सो रुपय को कच्छा तार्य रहा है अब पिंग क्छा था मतलब बबाबधा को चोत वह था सम्झे रहां और तुम नहीं खेbonृआ है पाइली बात तौम से काइदम बात कर लियो दूसरी और दूसरी बात कि हम जानते हैं आपने अपनी धोती के नीचे जीन्स पहिनी है तो जीन्स पहिन सकता क्या कोई इंसां तो आप बाबा हो तो बाबा हो के जीन्स पहिन होगे धोंगी हो क्या देखो ऐसा है थंडी लगती इसले पहिनते तो अभी तो थंडी का सीचन शुरू भी नहीं हुआ गर्मी ही चल ली मतलब पक्का धोंगी हो अरे मच्छर काटते हैं यार इसले पाइन ते कोई दिक्ट तो मच्छर काटते हैं तो मॉर्टीन लगाओ जीन स्पाइनने की क्या जरूरत कहा मॉर्टीन लगा ले बताओ कहा मॉर्टीन लगा ले धौतिक नीचे मॉर्टीन लगा ले प्रशाद लेना है अच्छा कुछ चड़ाने और हाने के लिए लाए हो कि इसे प्रशाद लेना है लाए तो नहीं है मतलब हम सब को फ्रीन प्रशाद बातेंगे क्या बात है यहां बंजारा चल्ला जो प्रशाद लेने आ गए हो और क्या बंजा रही समझो पाल पाल ने प्रशाद दिया है भाई बाबा ने अपने बाल अरपित कर दिये बाबा ने अपने बाल प्रशाद में अरपित कर दिये कि विग गिर गई बाबा की हमने हमने अपने बाल अरपित किया है वो प्रसाद वांग रहा था इसलिए नहीं नहीं है तो ये विगी क्योंकि इसमें कंपनी का नाम भी लिखा है मतलब बाबा धोंगी है बाबा धोंगी है क्या बाबा धोंगी है बाबा धोंगी है बाबा धोंगी है बाबा धोंगी है तो अब अब क्या बाबा पीते जाएंगे और बाबा सूते भी जाएंगे झाल